जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कल भारतीय सोशल मीडिया पर और भारतीय मीडिया में भी एक लड़की को लेकर काफ़ी चर्चा चल रही थी जो कि बाहर देश की थी। उसके साथ होली के मौके पर जिस प्रकार का कुकृत्य हुआ उसी के ऊपर पूरी चर्चाएं चल रही थी कि आखिर ये किस तरीके का माहौल बन चुका है। हालांकि उस वीडियो में हम लोगों ने इस बारे में ही बात करी थी कि अभी तक लड़की की तरफ का पक्ष निकलकर सामने नहीं आया है। पुलिस ने ज़रूर तीन से चार लड़कों को गिरफ्तार कर लिया था, जिनमें से कि एक नाबालिग था और उन लड़कों ने अपना जुर्म को कबूल भी कर लिया था। लेकिन वहां पर तब भी सवाल यही था कि अभी तक पुलिस की तरफ से लड़की का कोई भी स्टेटमेंट निकलकर सामने नहीं आया है। जब संबंधित एम्बेसी संपर्क किया गया तो उन्होंने भी इस लड़की के बारे में किसी प्रकार की जानकारी होने से मना कर दिया। बाद बाद में ये निकल कर आई कि वो लड़की बांग्लादेश पहुंच चुकी है। अब ऐसे में उस लड़की की तरफ से क्लैरिफिकेशन में कई सारे सिलसिलेवार ट्वीट किए गए हैं। जरा जान लेते हैं उस लड़की ने अपने क्लैरिफिकेशन में अब क्या कुछ कहा है। बीते दिनों सोशल मीडिया पर दिल्ली में जापानी युवती को जबरन रंग लगाने का एक वीडियो जमकर वायरल किया गया था। वीडियो में जापानी पर्यटक Megumiko ने ही ट्वीट किया था और अब Megumiko ने उस वीडियो को डिलीट कर दिया। जापानी पर्यटक ने वीडियो के वायरल होने पर अफसोस जताया। जापानी लड़की ने ट्विटर पर थ्रेड के जरिए अपनी बात को विस्तार से रखा। Megumiko ने अपने पहले ट्वीट में लिखा कि 9 मार्च को मैंने भारतीय त्यौहार होली का एक वीडियो ट्वीट किया था, लेकिन उसके बाद वीडियो पर आई प्रतिक्रिया और मैसेजों की संख्या मेरी कल्पना से कहीं अधिक थी। मैं डर गई और इसलिए मैंने ट्वीट को हटा दिया। मैं ईमानदारी से उन लोगों से माफ़ी मांगती हूँ जिन्हें वीडियो से ठेस पहुंची। जापानी पर्यटक लिखती है कि उन्होंने होली के बारे में ये सुना था कि इस दिन महिलाओं का बाहर निकलना सुरक्षित नहीं माना जा सकता। वो इसे अनुभव करना चाहती थी। बदकिस्मती से यह घटना घट गई। बता दें कि जापानी पर्यटकों के चेहरे पर दिल्ली के पहाड़गंज इलाके में कुछ लड़कों ने रंग लगा दिया था। इस दौरान लड़की भीड़ से परेशान भी नजर आ रही थी। Megumiko आगे लिखती है कि मेरा उद्देश्य वीडियो पोस्ट करके त्योहार को बदनाम करना नहीं था। ये वीडियो उनकी टीम के एक मेंबर ने होली की तस्वीरें कैद करते हुए बिना किसी इरादे से बना लिया था। उन्होंने कहा कि होली एक अद्भुत और मजेदार त्यौहार है जिसका उद्देश्य एक दूसरे पर रंग लगाकर वसंत के आगमन का जश्न मनाना है। साथ ही ये भी कहा कि यदि उस वीडियो से किसी की भावनाओं को ठेस पहुंची तो मैं इसके लिए माफी मांगती हूँ। विदेशी पर्यटक लिखती है कि उनके साथ घटी इस घटना के बाद पुलिस ने इस मामले में कड़ाई से निपटने का वादा किया है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि अगले साल से होली के त्यौहार पर महिलाओं के खिलाफ उत्पीड़न में काफ़ी कमी आएगी। बता दें कि इस वीडियो पर संज्ञान लेते हुए दिल्ली पुलिस ने नाबालिग समेत तीन लड़कों को पकड़ा है। सभी पहाड़गंज के रहने वाले हैं। हालांकि पर्यटक ने किसी के भी खिलाफ मामला दर्ज नहीं कराया है। वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो के बहाने कुछ लोगों ने हिंदू और हिंदुओं के त्योहारों को निशाने पर लेना शुरू कर दिया। आपको भी बता दें कि इससे पहले जापानी मेहमान ने ट्वीट कर जानकारी दी कि बांग्लादेश पहुंच गई है और तन मन से पूरी तरह से फिट है। अब यहाँ पर जो कहानी का दूसरा पक्ष निकलकर सामने आया है उसमें इस बात को क्लियर किया जा रहा है कि भैया कहीं पर कोई भी परेशानी नहीं हुई। लेकिन जब पुलिस ने उन लड़कों से पूछताछ करी तो उन लोगों ने अपनी गलती कबूल कर ली। अब यहीं पर विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है कि भैया आखिर माजरा था क्या? जब ये खुद ही होली खेलने के लिए गई थी तो फिर इतना ड्रामा क्यों कट रहा है हर जगह पर? और जब इन्होंने किसी बारे में किसी को भी शिकायत नहीं दर्ज कराई है तो फिर पुलिस ने लड़कों को पकड़ लिया और उनसे कबूलनामा करवा लिया। मतलब वहां पर कुछ ना कुछ तो हुआ है ना। अब मैडम जो है वैसे भी विदेश जा चुकी हैं तो अब तो कुछ बोलेंगी नहीं। और जो एक बट्टा लगना था कि नहीं होली के त्यौहार पर महिलाओं के साथ पीड़न होता है, वो भी सामने निकल कर आ गया। मतलब इसीलिए कहते हैं कि कुछ भी करने, कुछ भी सोच करने के पहले दस बार सोचने को जो कहा जाता है ना, इसीलिए कहा जाता है।
आपका क्या कहना है इस बारे में comment करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।